तो मूवी की सुरुवात में हम डॉक्टर हेटर को देखते हैं जो अपनी गाड़ी में बैठ कर एक पिक्चर को देख रहा होता है उस फोटो में तीन डॉग एक के पीछे एक खड़े होते हैं तभी वहाँ पर एक ट्रक आगर रुखता है ट्रक का ड्राइवर रोड के ज जाड़ियों की तरब जाता है और हलका होने लगता है इसके बाद डॉक्टर हेटर अपनी कार से एक राइफल निकालता है और उसे सूट करके बेहोस कर देता है फिर हम दो लड़कियों को देखते हैं जिसमें से एक का नाम जेपनी और दूसरी का नाम लिन्ड से था ये दोनों लड़किया नियू यॉर्क से थी, जो जर्मनी में टूर के लिए आई हुई थी, अब इन दोनों को पार्टी के लिए एक क्लब में जाना था, वैसे तो ये दोनों अक्सर ट्रेवलिंग किया करती थी, पर इन्हें जर्मनी के बारे में कुछ खास जानकारी नहीं फिर ये दोनों अपना क्रेडिट कार्ड लेती हैं, और पार्टी के लिए एक रेंटल कार्ड से निकल जाती हैं, लेकिन इन्हें लोकेशन का अच्छे से पता नहीं था, इसलिए ये जंगल के रास्ते काफी दूर निकल जाती हैं, और अपना रास्ता भटक जाती हैं, किन इस जंगल में नेटवर्क सिंगनल नहीं होता, अब इन्हें जंगल में दूर दूर तक कोई भी नहीं दिखाई देता, जिससे ये डिसाइट करती हैं कि इन्हे कार के अंदर ही रहना चाहिए, तब ही उस रास्ते से एक कार गुजरती है, जिससे देखकर ये दोनों उससे हेल्प लेने की कोशिस करती हैं, उस कार में एक ओल्ड आदमी बैठा होता है, जो इन दोनों को कार में अकेला देखकर काफी अजीब बरताओ करता है, जिससे ये दोनों डर जाती हैं, और कार को अंदर से लॉक कर देती हैं, तब ही वो old man अपनी कार लेकर यहां से चला जाता है इसके बाद ये दोनों आसपास किसी घर को ढूडने लगती है ताकि ये वहाँ जाकर help ले सके अब रात काफी जादा हो चुकी थी और ये दोनों जंगल की तरफ help लेने के लिए जाती है अब कुछ दूर आगे जाने पर इन्हें एक घर से लाइट आती हुई दिखाई देती है इसलिए ये दोनों उस घर की तरफ जाने लगती है पर तब ही वहाँ तेजी से बारी सुरू हो जाती है जिससे ये दोनों उस घर तक पहुचने से पहले ही काफी जादा भीग जाती है फिर जब ये उस घर के डोर को नौक करती है तो उस घर से डॉक्टर हेटर बाहर आती है ये दोनों डॉक्टर हेटर को अपनी प्रावलम के बारे में बताती है और कहती हैं कि हमें कार मेकानिक के पास कॉल करना है ये सुनकर डॉक्टर हेटर पहले तो इन्हें عजीब तरह से देखता है और फिर अंदर बुला लेता है डॉक्टर हेटर इनसे पूँचता है कि क्या तुम टू्रिष्ट हो इस पर ये उसे बताती है कि हम New York City के रहने वाले हैं जो यहाँ टूर करने के लिए आये हुए हैं इसके बाद ये दोनों हेटर को मेकैनिक के पास कॉल करने को बोलती हैं पर हेटर इनकी बात को इगनोर कर देता है और इनसे एक सवाल पूछता है कि क्या तुम दोनों वापस में एक रिलेटिब सो इस पर ये उसे बताती हैं कि नहीं हम दोनों एक अच्छे फ्रेंड हैं फिर जब हेटर इनसे ड्रिंक के वारे में पूछता है तो ये उससे नॉर्मल पानी मांगती हैं जिससे हेटर पानी लेने के लिए किचन में चला जाता है तभी हेटर एक कॉल करने का नाटक करता है जिससे सुनकर इन्हें लगता है कि हेटर मेकैनिक को कॉल कर रहा है तभी हेटर पानी में ड्रक्स मिला देता है और इन दोनों को पीने के लिए देता है फिर लिंड से उसे पी लेती है लेकिन जैनी से पानी की गलास नीचे गर जाती है जिसे देखकर हेटर उस पर काफी गुस्सा करता है और पानी को साफ करने के लिए टौवल लेने बेसमेंट में जाने लगता है बेसमेंट में हेटर एक इंजिक्सन को फिल करता है दूसरी तर को फिर से कॉल करने के लिए बोलती हैं लेकिन हेटर इस बार भी उसकी बात ignore कर देता है तभी हेटर वो injection जेनी के गर्दन में लगा देता है जिससे जेनी मौके पर ही बेहोस हुजाती है फिर हीटर अपना breakfast लेने लगता है तभी जेनी और लिंड से को होस आता है जो खुद को हेटर के लैब में पाती है जहां हेटर ने इनके हाथ और पैर को बेड़ से बात दिया होता है तभी इन्हें वहाँ पर एक और आदमी दिखाई देता है जो वही ट्रक ड्राइवर होता है जिससे हेटर ने गन से सूट करके बेहोस किया थ अब वहाँ हेटर आ जाता है जो इस ट्रक ड्राइवर को कहता है कि अब तुम्हारे मरने का टाइम आ गया है ये कहकर हेटर उसके बॉड़ी में एक पॉजन से भरा हुए इंजेक्शन इंजेक्ट कर देता है जिससे वो ट्रक ड्राइवर तडब तडब कर मर जाता है फिर उसे अपने लैब में ले जाता है और इन सब को अपना इंट्रो देता है कि वो एक रिटायर्ड सर्जन है साथ ही वो इन्हें बताता है कि वो किस तरह से इन तीनों को वापस में जोडने वाला है जिसमें सबसे पहले वो इनके घुटने के लिंगामेंट्स को तोड़ जिससे जब पहला आदमी खाना खाए तो उसका वेश्ट मेटेरियल दूसरे इनसान के बॉडि से होते हुए तीसरे आदमी के मुह में चला जाए जैसा कि हमें डायाग्राम में समझाया गया है अब ये सुनकर तीनों काफी ज़्यादा हैरान होती है क्योंकि वो डॉक्टर इनके साथ बहुत गंदा एक्सपेरिमेंट करने वाला होता है क्यर सबसे पहले हेटर उस जैपनी जादमी को सलेक्ट करता है जिसमें वो उसे एक बेहोसी का इंजक्सन देता है ये देखकर जेनी जोड़-जोड से चिलाने लगती है लेकिन वहाँ कोई भी उसके हेल्प कर अब हेटर जेनी के पास जाक उसे भी बेहोसी का इंजक्सन लगाने की कोशिस करता है। लिंड से स्विमिंग पूल में कूच जाती है। अब हेटर दुबारा से इन दोनों को अपने लैब में ले जाता है। उन तीनों के जख्म अभी भी ठीक से भरे नहीं होते हैं। पर हेटर जबरदस्ती उन्हें खड़ा करने की कोशिस करता है। सबसे आगे वो जैपनी जादमी होता है। और उसके पीछे लिंड से और लाश्ट में जैनी होती है। पर हेटर इन्हें जबरदस्ती खड़ा करके इनकी फोटोज लेने लगता है। फिर वो इन तीनों को मिरेर में दिखाता है। जिसमें ये लोग अपनी हालत देख कर रोने लगती है। फिर हेटर इन्हें पिंजरे में बंद कर देता है। और इनके साथ जानवरों जैसा भी हैप करता है अब काफी दिनों तक ऐसा ही चलता है जहां हेटर उस जैपनी जादमी को एक कुत्ते की तरह खाना देता है तभी वो जैपनी जादमी मोका पाकर हेटर के पैर को काट लेता है जिससे हेटर गुस से में उसे बहुत मारता है और कहता है कि अगर तुमने दुबारा ऐसा करने की कोशिस की तो मैं तुम्हें बुरी तरह मार डालूंगा इसके बाद हेटर इनके साथ बुरा बरताओ करता है तभी जैपनी जादमी को तेजी से वाउसरूम लगता है, जिससे वो अपना वेश्ट छोड़ने लगता है, फिर वो वेश्ट लिंडसे के मुह में चला जाता है, और लिंडसे को मजबूरन उसे निगलना पड़ता है, जो कि इस मूवी का काफी घिनोना सीन होता है, अब एक जैनी काफी कमजोर हो चुकी होती है, इसलिए हेटर जैनी की जगा किसी दूसरे आदमी को सेट करने का प्लैन बनाता है, तभी कोई हेटर के दरवाजे को नौक करता है, हेटर दरवाजा खोलता है, तो उसे दो पुलिस ओपसर दिखाई देते हैं, जो लिंडसे और जैनी क को ढूंडते हुए यहां आये थे, क्योंकि उनकी कार हेटर के घर से कुछी दूरी पर थी, अब हेटर नहें बताता है, कि वो एक डॉक्टर है, जो अपने काम में काफी बिजी रहता है, जिसकी वज़ा से उसे बाहर जाने का टाइम नहीं मिलता, इसलिए ही उसे किसी के ब पानी में ट्रक्स मिला कर इनके पास लाता है, अब उन में से एक ओफिसर पानी पी लेता है, पर दूसरा ओफिसर पानी नहीं पीता, हेटर जवर दस्ति उसे पानी देने लगता है, जिससे वो पानी की गलास नीचे गर जाती है, फिर हेटर टोवल का बहाना लेकर अंदर जाता है जहां वो अपनी बेहोसी की इंजक्सन लेकर वापस आता है लेकिन तभी वो ऑफिसर उसकी इंजक्सन देख लेता है जिससे हेटर अपनी सफाई देते हुए कहता है कि ये इंजक्सन मैं खुद को लगाता हूँ क्योंकि मुझे डाइबिटीज है ये सुनकर वो दोन तिनों आपसर यहां से चले जाते हैं, अब हीटर अपने लैब में जाता है, जहां उसे हुमंस एंटिपीट नहीं दिखाई देता, तभी वो जैपनी जादमी हीटर के पैर में एक नाइफ गुसा देता है, जिससे हेटर नीचे गर जाता है फिर वो हेटर के गले को काट लेता है और यहां से जाने लगता है इसके बाद ये तीनों उपर जाने की कोशिस करती है अब काफी जादा घाव होने के कारण ये तीनों उपर नहीं जा सकते थे पर ये किसी तरह उपर जाने की कोशिस करते हैं जिससे इनके सर्जरी वाले हिस्शे से ब्लेडिंग होने लगती है लेकिन ये किसी तरह उपर आ ही जाते हैं हेटर भी उठ खड़ा होता है और इनका पीछा करने लगता है इधर जैपनी जादमी उसी रूम में पहुचता है जिसका सीसा टूटा हुआ था क्योंकि इन्हें नहीं पता होता कि हेटर ने गलास को चेंज करा दिया है इसके बाद जैपनी जादमी उसीसे को तोड़ने की कोशिस करता है तभी उसके सामने हेटर आ जाता है जिसे देखकर वहाँ पर भी कोई मौजूद नहीं था तभी उन में से एक पुलिस ओफसर को ड्रक्स का नसा होने लगता है जबकि दूसरा ओफसर हेटर को ढूरते हुए दूसरे कमरे में जाता है जहां उसे ये तीनों लोग मिल जाती है जो कि अब human centipede बन चुके थे ये देखकर वो ओफसर काफी ज़्यादा डर जाता है और अपने साथी को ढूरने के लिए बाहर जाने लगता है तभी वो सुविंग पूल में देखता है कि उसके साथी को हेटर ने मार डाला है तभी हेटर उसे भी सूट कर देता है लेकिन वो ओफसर मरने से पहले हेटर को भी सूट करके मार डालता है इधर जेनी भी अब अपना दम तोड़ देती है जब कि लिंड से भी भी जिंदा होती है और इसी के साथ इस मुवी का फर्ष्ट पार्ट यहीं पर खत्म हो जाता है